So hello everybody, welcome to the Crystal Concept. This is Shubham और हम लेके आ गए हैं आपके लिए स्टैंडर्ड टेंथ Maharashtra बोर्ड का प्रीलियम का जो अभी एग्ज़ाम हुआ था उसका कंप्लीट questions paper. ये questions paper आपके बोर्ड्स में बहुत काम आने वाला और अगर आपका अभी तक एग्ज़ाम नहीं हुआ तो एग्ज़ाम में हेल्प ज़रूर करेगा। तो इस questions paper में टोटल 80 मार्क्स का ये questions paper था। प्री बोर्ड प्रैक्टिस के लिए काम का है, बोर्ड्स के पहले इसको ज़रूर पूरा सॉल्व करके जाना। तो यहाँ पे क्वेश्चन नंबर वन में आपको do and direct के लिए आएगा, एनी फोर आपको सॉल्व करने हैं पाँच में से और टोटल चार मार्क्स का ये क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर वन का ए टू में do as direct का क्वेश्चन है, एनी टू सॉल्व करने हैं, each question carry two marks. Question number one में के बी में do as direct आपको कोई एनी वन सॉल्व करना है, each question carry one marks, ठीक है। फिर आपको यहाँ पे सेक्शन टू में आने के बाद टेक्सचुअल पैसेज आएगा। पहले आपको कोई काम करना है, हर पेज का स्क्रीनशॉट ले लेना है और अच्छे से प्रैक्टिस करना पूरे पेपर को। सेकंड पेज पे आते हैं, पहले आप स्क्रीनशॉट ले लो। इस question number two A, read the following passage and do as the activities. सारे एक्टिविटीज़ जो भी आपको यहाँ पे एक्टिविटीज़ दे रखी है आपको सॉल्व करनी है अच्छे से। पूरा पैसेज अच्छे से रीड करना, स्क्रीनशॉट ले लेना। अगर ये वीडियो आपको ब्लर दिख रहा होगा तो डिस्क्रिप्शन में मैंने इस पूरे पूरे questions paper की पीडीएफ की लिंक दे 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 रखी है, वहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हो। पूरा अच्छे से पैसेज रीड करना है इसको, ठीक है। क्वेश्चन नंबर टू ए, फिर इसमें आपको क्वेश्चन नंबर टू के में ही आपको A one, A two, A three इस फॉर्म में क्वेश्चन पूछे गए हैं। फिर क्वेश्चन नंबर टू बी, यहाँ पे क्वेश्चन नंबर टू बी, इसमें भी आपको अनसीन पैसेज है, में भी है। Read the following passage and complete the activity. पूरा पैसेज आपको अच्छे से रीड करना है और एक्टिविटी को कंप्लीट करना है यहाँ पे। फिर क्वेश्चन नंबर टू बी का आपको बस स्क्रीनशॉट लेना है और इसको प्रैक्टिस करना है। अगर आप बोलोगे कमेंट सेक्शन में कि सर इसका एक वीडियो लेके आओ जिसमें सॉल्यूशन भी चाहिए, तो वो वीडियो भी अपलोड हो जाएगा, लेकिन आपको कमेंट करना पड़ेगा तो पता चलेगा कितने लोगों को रिक्वायरमेंट है रियली। तो उसमें आपको कंप्लीट ग्रामर, कंप्लीट जो भी आपकी स्टडी होगी इसमें लैंग्वेज स्टडी वगैरह, जो भी ग्रामर, स्पीच राइटिंग वगैरह, पैसेज में से आंसर कैसे फाइंड आउट करने हैं, हम वीडियो एक डेडिकेटेड वीडियो बना के डाल देंगे इस पूरे questions paper पे। बट डिपेंड करता है आपके कमेंट्स पे, आपके लाइक पे और आप कितने सब्सक्राइब कर रहे हो चैनल को। ये पूरा आपका questions paper है, आपको सबका हर एक पेज का स्क्रीनशॉट लेना अच्छे से और उस, इसको प्रैक्टिस करना पूरे questions paper को।
एक मिनट, आई होप ये हो गया लगता अपना। This is question page number eight, this is page number nine, page number nine, this is your page number ten. Okay, मैं एक बार उल्टा रिवर्स जा रहा हूँ, अगर आपको स्क्रीनशॉट सही से नहीं मिला हो तो। Page number nine, page number eight, page number seven, page number six, page number five, four, three, और ये आपका टू पेज नंबर है, इसको छोटा कर लेते हैं, और this is your page number one. तो आई होप सो आप इसका ज़रूर प्रैक्टिस करोगे। Thank you so much for watching. अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करना।